जैस्री कृष्णा राधे राधे सुबह उठकर घर की महिलाएं ऐसा कौन सा काम करे कि जीवन की मुस्किले समाप्त हो जाए घर में बरकत हो और वो कौन सा काम है जो महिला क्या पूरूस क्या बच्चे किसी को भी नहीं करना चाहिए तो उसके पहले कि हम वीडियो की सुरुआत करें अगर अभी अभी आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे अपनों से सेर कीजे ताकि उनका भी भला हो जाए तो चलिए सुरुआत करते हैं दर्वाजा खोलते ही क्या करिया घर के महलाएं ऐसा काम कि जीवन में कभी कोई परिसानी ही ना आए अर्थिक तंगी ना रहे जी हाँ दोस्तों कुछ ऐसे काम होते हैं जो सुबह सोकर उठने के बाद दर्वाजा खोलते ही मुख्य दर्वाजा आप कुछ ऐसे काम करें जिनको करने से आपको तरक्की पाने से कोई नहीं रोक सकता हलांकि आपको सुबह थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन यह सच है घर में जो आपका मुख्य दर्वाजा होता है उसका काफी बहत्तों है जैसे हमारे बास्तू सास्त में भी कहते हैं बाकी पूरे घर का दर्वाजा जैसा भी हो लेकिन घर का मुख्य दर्वाजा तमाम दर्वाजा से सबसे बड़ा और दो पल्ले वाला होना चाहिए यानि सिंगल पल्ला का दर्वाजा नहीं होना चाहिए ये भी बहुत बड़ा बास्तु दोस लगता है और दूसरी बात हमेशा ही अपने मुख्य दर्वाजे को साफ सुथरा बनाए रखना चाहिए क्योंकि घर में जो मुख्य दर्वाजा होता है वहीं पर से तो मालक्ष में आएंगे न तो बास्तु सास के अनुसार घर का मुख्य दर्वाजा सही इस्तिती में सही दिसा में भी होना चाहिए जो आपके जीवन में सुख, सांती और सम्रिधी लाता है तो दोस्तों चाहिए आप कैसा भी घर बनाए हो, कैसा भी दर्वाजा हो लेकिन इसी में एड़ेस्ट करना होता है क्योंकि घर तो लोग एकी वर बनाते हैं, बार बार तो बनाते नहीं है अब चलिए हम ये बतलाएं, क्या महिलाएं घर की दर्वाजा खोलते ही क्या काम करें, कि जीवन में परिसानिया कम और खुसियां ज़्यादा आए घर की महिलाएं सुभा सोकर उठने के बाद अपने मुख्य दर्वाजा के दोनों चौखट में थोरा थोरा जल जरू डालें और ये जल अगर गंगा जल हो तो अतियुत्तम है वरना आप पूजा वाले लोटा में कोई भी जल रख सकते हैं आप रात में ही इस जल को संभाल के रख लें ऐसे जगह में कि सोकर उठने के बाद आप दोनों साइट चौखट में डाल दें थोरा थोरा डालना है इससे घर की पवित्रता बनी रहती है और सुख सम्रीदी भी आती रहती है दोस्तों दूसरी बात सनी बार और रभी बार क के दिन ये उपाया को करना है वैसे तो आप घर के बाहर मुख्य दरवाजे के बाहर आपका जहां द्वार होगा वहां तो जाडू लगवाते ही होंगे पानी से साप करवाते होंगे हर को ही कराता है लेकिन क्या आपको पता है सनी बार और रभी बार के दिन जाडू लगान और अभीबार के दिन ये उपाय जरूर करें आप चाहें तो नित्ते दिन भी कर सकते हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है हमारे सास्त्रों में ऐसा वर्णित है अगर कोई ब्यक्ति आपके उपर जादू, टोना, टोटका किया है तो वो वापस उसी के पास चला जाएगा और मा लक्षमी आपके घर रहेंगी दूसरी बात आप अपने घर के दर्वाजे पर पीला, लाल, मरून इस कलर का पेंट करवा सकते हैं या पेंटिंग बेगर लगा सकते हैं लेकिन याद रखिएगा, सो समझकी कीजिएगा, किसी बास तो भीत से अच्छे से सला लेकर हम बात कर रहे हैं, ये तो हमने बतलाया, मुख्य दर्वाजे पर सो के उठने के बाद दोनों चोखट में जल डालना है, और सनी बार और रविवार को खास कर आपको मुख्य दर्वाजे के बाहर जो होते हैं, द्वार, वहाँ पर जल डाल देना है, जाडू लगाने के पहले आप घर में पोच्छा भी लगवाते ही होंगे, तो घर में पोच्छा जो लगवाते हैं, सिर्फ ब्रस्पति बार का दिन छोड़ कर बाकी सारे दिनों में नमक मिले हुए पानी से पोच्छा लगवाईए, और याद रखिएगा, ब्रस्पति बार के दिन नहीं लगाना है, अगर आप इस नमक मिले हुए पानी में एक चुटकी हल्दी भी डाल देते हैं, तो आपका ब्रस्पति भी मजबूत होगा, और घर में लक्षमी आसानी से आएंगी, दोस्तों आप अपने मुख्य दरवाजे पर, हम मुख्य दरवाजे पर ही आते हैं क्योंकि इसका बहुत महत्व है, सोमबार के दिन आम के पत्तों का बंदनवार लगवाईए, आप रसी, सूता, किसी चीज के सहारे आम के पत्तों का एक जानवर लोग खा लेगा कोई दिकत नहीं है, ऐसा करने से आपके जो घर में आप लोग रहते हैं स्वास समस्या नहीं होगी, और ब्रहस्पती बार के दिन अगर आप धन चाहते हैं, तो ब्रहस्पती बार के दिन असोक के पत्तों का बंदन बार लगाएं, ठीक उसी प्रक असोक के पत्तों का बंदन बार लगाने से धन की कमी नहीं रहती है और सोम बार के दिन आम के पत्तों का बंदन बार लगाने से स्वात समस्या कभी परिसान नहीं करती है आप चाहें तो सोम बार के दिन आम के पत्तों का बंदन बार लगा लें गुरुबार के दिन असोक के प पीट में दरीदरता का आवास होता है और दरीदरता अगर आपके घर के अंदर आ गई तो बहुत परिसानी होगी इसलिए जब भी लगाईए मुख्य दर्वाजे की अंदर की ओर से दर्वाजे के ठीक ऊपर गनेज जी की तस्वीर लगाईए जैसे कि उनका पीट बाहर की ओ अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं मुख्य दर्वाजे पर टाइल्स लगा लेते हैं गनेज जी लक्ष्मी जी के उनकी पीट अंदर की ओर चलिया ही बहार से अपने लगा दिये ऐसा आप मत कीजेगर है तो फिर आप तो तोड़ना नहीं है इसलिए अंदर की ओर से भी एक गनेज जी चिपका दें ये उत्तम रहेगा अपने घर में पूरे घर में जहां तहां देपताओं की तस्वीर ना टांगे एक पुजास्थान वनाए उत्तरपुर्व कोना में वहीं पर देपताओं का निवास रहने दे और अपने घर में बिना मतलब के पेंटिंग्स कि भी ना टांगे ότι हिंसक जानबर के दूपता हुआ जहाज है ताज महल है नेतराज है इस टाइप के मड़ पैंटिंग टांगिए नाहीं छर्ने का पैंटिंगी लगाईएगा वरना पैसे आपके जर्न पैरनी की पानी केzhँ बहने लगेगा ये तो हो गई अब हम आपको आगे की बात बताते हैं, आप अपने मुख्य दरवाजे के दोनों साइट स्वस्तिक जरूर बनाईए, ज्यादा बड़ा नहीं बनाना है, नौंगुल से छोटा ही रहे, सुन्दर सा खुबसूरत सा बनाईए, और बनाएंगे कैसे, तेल, सरसों का तेल में सिंदूर मिक्स कर करके भी बना सकते हैं, और घी में भी सिंदूर मिक्स करके आप बना सकते हैं, स्वस्तिक बनाईए, और स्वस्तिक के दोनों साइट दो खड़ी रेखाएं, जरूर डालिएगा, ये लक्षमी को बांधिती है, अगर आपने यूहीं सिर्फ खुला छोड़ दिया स्वस्तिक को तो फिर स्री आपके घर में नहीं रहेंगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, मुख्य दरवाजे के चोखट के ठीक ऊपर बीचो बीच हल्दी और चावल, चावल जो अक्षत होता है, उसे पानी में भीगो दे आधे गंटे के लिए फिर उसका पेस्ट बना के उसमें हल् मुख्य द्वार के चोखट पर ठीक बीचो बीच ओम लिखिए, आपके घर में नकारात्मक उरजाएं प्रवेस नहीं कर पाएंगी, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आपके घर के दरवाजे के पास कहीं जगह है, तो वहां पर तुलसी का पौधा, या फिर ब मरबर कराएंगी, एक बात का ध्यान रखिएगा, और हमेशा ही में गेट को दम साफ सुथरा रखिएगा, अगर आपके घर के बांडरी वाल के दरवाजे के बाहर जगह है, तो आपका पौधा जरूर लगाईए, सत्रू कभी आपको परिसान नहीं करेगा, तो हमने आपको बतलाया, में गेट को आप कैसे अच्छा बनाए कि जीवन में सुपता बढ़ती चले जाए, और खुसियां आती चली जाए, समी का ब्रिक्ष कभी भी घर के अंदर ना लगाना हो, तो अपने मुख्य दरवाजे के बाहर बाएं साइड लगाईएगा, इस बात का ध्यान र घर में पीपल का पेड होना अच्छा नहीं होता, वरना सनी दोस से पीडित हो जाएगे, अगर घर में आपके छट पर कहीं दिवाल में कम से कम पुर्व साइट तो भूल कर भी पीपल का ब्रिक्ष ना आने दे, ना ही चाया पढ़ने दे, वरना आपका घर दूसित हो एक बात का ध्यान रखेगा, मिट्टी में मत लगाईएगा, जब भी लगाईए गमले में मिट्टी भर कर लगाईए, डारेक्ट चमीन में मत लगाईएगा, यह अच्छा नहीं होता, और मनी प्लांट को कभी किसी पेड का सहारा लेने मत दीजिएगा, जैसे ही किसी दूस पेर पर यह मनी प्लांट चड़ेगा, पत्ते बड़े होते चले जाएगे, और बड़ा पत्ता वाला मनी प्लांट अपने आप में दोस देने वाला होता है, तो इन चीजों से बचिए, छोटा पत्ता का ही मनी प्लांट अच्छा होता है, दोस्तों हमने आपको बतलाया था मुख्य दरवाजे के अंदर की ओर से गनेश जी की तस्वीर लगाने एक और बात करनी है आपसे ये जो तस्वीर आप लगाईएगा उसमें तीन मोर पंक तस्वीर के ठीक उपर में लगा दीजिएगा डंठल अंदर की ओर से कर दीजिएगा तीन मोर पंक याद रखिएगा ये बास्तु दोस्ट पूरे घर का बास्तु दोस्ट को समाप्त करने के लिए काफी होता है अपने डाइनिंग एरिया में भी आप एक मोर पंक का जुरूर अस्थान दीजिए ताकि किसी का बुरी नजर आपके घर पर ना पड़े और आपका जीवन खुसियों से भरा रहे पर सुबह के समय कुछ ऐसे कारे हैं जो बिल्कुल भी ना करें जैसे कि सुबह उठकर आइना ना देखें, सुबह उठकर लडाई जगडा ना करें सुबह उठकर आप सबसे पहले कोई हिंसक जानबर की तस्वीर ना देखें, सुबह सुबह एक मैना का देखना भी अच्छा नहीं माना जाता है और साथ ही सुबह के समय आप तेल मत देखिए, खाली बरतन यानी रात में ही भरके रखिए, तेल हटा कर रखिए, धार दार चीजों को मत देखिए, उनको भी साइड करके रखें रात में कीचन में और दूसी बात, आप छोटे बच्चे की तस्वीर देखिए, या फिर कोई भगवा हैं, आप उनको देखिए, हम आप से विदा लेते हैं, जानकारी अच्छी लगे, तब लाइक कर सब्सक्काइब करें, अपनों से सेयर करें, और कमेंट में हर हर महादेव चरू लिखें, दनीवाद.